अंडा और गेहूँ के आटे से आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। इस तरीके से नाश्ता अगर आप बनाएँगे ना, यकीन मानिए एग रोल खाना भूल जाएँगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले गेहूँ का आटा लगा लेंगे, गूँथ लेंगे इसे। तो डेढ़ कप गेहूँ का आटा मैंने लिया है, नमक और एक चम्मच इसमें तेल डाल देंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे इसे और फिर इसमें हम पानी डालेंगे। पानी डाल करके मुलायम आटा लगाकर तैयार करेंगे। जैसे रोटी के लिए हम आटा लगाते हैं ना, उससे थोड़ा सख्त आटा लगाना है आपको, बहुत ज़्यादा मुलायम आटा नहीं लगाना है। अच्छी तरह से इसे हम गूँथेंगे। तो आटे को यहाँ पे चिकना कर लिया है और अब इसे रखेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आटा बहुत ज़्यादा नर्म या फिर बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर ज़रा सा तेल लगा देंगे ताकि ये ड्राई ना हो और रख देंगे ढककर इसे। लगभग सात मिनट हो चुका है और यहाँ पे आटा जो है बहुत अच्छे से सेट हो गया है। एक मिनट के लिए इसे मिला लेंगे ताकि ये थोड़ा और चिकना हो जाए और फिर हम इससे लोइया तैयार करेंगे। तो जितना छोटा बड़ा रोटी बनाना हो उसी हिसाब से आप लोई तोड़ लीजिएगा। लोई को हम चिकना कर लेंगे और चिकना करने के बाद फिर हम इसे बेलेंगे। तो लोई में थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और उंगलियों की सहायता से इसे हम थोड़ा चौड़ा करेंगे दबाकर और उसके बाद इसे हम बेल लेंगे। तो जैसे रोटी बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसे भी बेलना है। पराठों का साइज अपने हिसाब से जितना बड़ा छोटा बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से रोटी बनाइएगा। अब एक कटोरी ले लेंगे इस प्रकार से, या फिर आप कोई प्लेट भी ले सकते हैं, हल्का गहरा प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कटोरी के ऊपर ये जो रोटी है इसे रखेंगे, हल्के हाथों से इसमें दबा देंगे और फिर इसके ऊपर डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च डाल लेंगे, थोड़ा सा टमाटर बीज हटा करके कट कर लिया है हमने, थोड़ा सा हरी मिर्च डालेंगे और धनिया पत्ता डाल देंगे यहाँ पे। अब इसमें डालेंगे एक अंडा तोड़कर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। एक फोक से हम इस प्रकार से इसे मिक्स कर लेंगे। तो ज़्यादा देर मिक्स नहीं करना है, बस हल्के हाथों से हमें फटाफट से इसे मिला लेना है। और अब इसके ऊपर एक बेली हुई रोटी और रखेंगे और इसे हम इस प्रकार से चिपका देंगे। किनारों को अच्छे से चिपका लेना है ताकि जब आप इसे पकाएं तो पैन में ये निकले नहीं अंडा इसमें से। यहाँ पे एक पैन में तेल गरम कर लिया है हमने। अब इसमें ये आसानी से हम इसे डाल देंगे और अब ये जो paratha है ना, इसे हम पलट पलट कर अच्छी तरह से स्लो आंच पे पकाएंगे। स्लो आंच पे पकाइएगा, नहीं तो फिर paratha जो है ना ऊपर से जल जाएगा और अंदर से अंडा जो है वो कच्चा ही रह जाएगा। तो आप इसे स्लो आंच पे ही पकाएं। थोड़ी देर के बाद इसे हम पलट देंगे और पलट पलट कर अच्छे से दोनों तरफ से पका लेंगे।
एक तरफ से थोड़ा सा ज़्यादा paratha जो है सिक गया है, पर आप ध्यान रखिए पकाते समय। इसे हम अच्छी तरह से पलट पलट कर पकाएंगे। और यहाँ पे paratha जो है ना बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, बन गया है। तो अब इसे हम पैन से निकाल लेंगे और अब इसे हम कट करेंगे और फिर आपको दिखाएंगे कि ये अंदर से कितना बढ़िया दिख रहा है। तो बहुत ही टेस्टी anda paratha यहाँ पे रेडी है बनकर। अगर आपको एग रोल पसंद है ना तो फिर आपको ये paratha और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा खाने में। आप इसे सॉस के साथ या फिर किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से anda paratha बनाकर, आपको ये paratha बहुत पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे, पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल पे नए हैं मेरे तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।